सावित्री,
कहिए महाराज जी।
हम आपके पति के प्राण लेने के लिए यहाँ पहुंच गए हैं और आपके पति के प्राण हमने ले भी लिए हैं, लेकिन हमारा रास्ता आगे से, क्योंकि आप सती स्त्री लगती हो, इस रास्ते को बदल दो, अब कुछ नहीं हो सकता।
हे यमराज जी, जो आप कह रहे हो वो नहीं हो सकता।
हाँ, क्यों नहीं हो सकता?
आपको मेरे पति के प्राणों को वापस देना ही होगा।
ऐसा कोई आज तक पैदा नहीं हुआ जिसने यमराज से किसी किसी ने अपने प्राण वापस मांग लिए हो।
अगर आप मेरे पति के प्राणों को वापस नहीं दे सकते तो आपको मेरे भी प्राणों को लेना होगा।
हाँ, अभी जैसा हमें आदेश होगा उस हिसाब से हम यहाँ से प्राण लेकर के जाते हैं। तेरी अभी हमें जरूरत नहीं है। जब
मैं आपसे अपने पति के प्राणों को मांगती हूँ।
ऐसे हम प्राण दान में नहीं दिया करते, ये जो हमें आदेश मिलता है हम उसी के प्राण लेकर के जाते हैं, ऐसा नहीं कर सकते।
हे यमराज जी, अगर आप मेरे पति के प्राणों को वापस नहीं दे सकते तो मैं बहुत बड़ी दुखिया हूँ।
हाँ हाँ
मैं आपसे कुछ प्रार्थना, कुछ अर्ज करना चाहती हूँ,
हाँ, अर्ज कर सकती हो, क्योंकि वैसे तो ये संसार सागर है, यहाँ कोई दुखी है कोई सुखी है, ये तो चक्र है, ये चक्र घूमता रहता है। अगर आपको कुछ कहना है तो आप कह सकती हैं, बताइए क्या कहना चाहती हैं।
तो सुनिए मेरी बात यमराज जी। हो मेरी अर्ज सुनो या मेरा जिया जी कुछ रहम मेरे पे खा ले
हम्म
ले मेरी अरज सुनो
या मेरा जिया जे कुछ रहम मेरे पे
खा ले मेरी अरज सुनो
या मेरा।
ये हर नारी का निज साजन में होता भारी प्रेम बेटी, जन्म ले लिया हमारे एक दिन, ये कुदरत का नेम बेटी। सत्यवान की जिंदगी इतनी से आखिरी टाइम बेटी, सत्यवान की जिंदगी इतनी से आखिरी टाइम बेटी।
हर बिना पति के दुखियारी की हो बिना पति के दुखियारी की जिंदगी बेकार हो जा, नहीं माती कोई मेरा नाव मेरी मझधार हो जा। अंधे सास ससुर की सेवा फिर करनी दुश्वार हो जा, अंधे सास ससुर की सेवा
फिर करनी दुश्वार हो जा।
हो मेरे दिल पे लागे चोट, मेरे दिल पे लागे चोट, ओट कर हे यमराज बचा
ले मेरी अर्ज सुनो यमराज।
सावित्री।
हे महाराज, मैं आपके सामने झोली फैलाकर भीख मांगती हूँ कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस मेरे पति के प्राणों को मुझे वापस दे दीजिए।
हाँ, लेकिन मैं ऐसा नहीं कर सकता सावित्री। मैं जानता हूं तू एक बिल्कुल तपस्वी और एक सिद्ध, एक ऐसी पतिव्रता औरत है जिसके तप के आगे मेरा जो कुछ मेरे करना चाहिए था उसके लिए मैं बड़ा मजबूर हो गया हूं। लेकिन मैं इस जिसके अंदर से मैंने प्राण निकाल लिए है, इस खोड़ के अंदर मैं अपना दोबारा से प्राण नहीं डाल सकता,
अगर आप मेरे पति के प्राणों को वापस नहीं दे सकते, अगर अपने पति के प्राणों को छोड़कर आपसे और कुछ मांगू तो क्या आप मुझे दोगे?
नहीं दे सकते। हाँ, वो देखेंगे। सुनिए पहले मेरी बात गौर से।
कहिए महाराज।
ए तेरे तप के तेज के आगे खुश हो नाल झुका लूंगा, लाश के अंदर प्राण दोबारा कभी नहीं मैं डालूंगा। और चीज कुछ भी ले लेना वतनों से मैं हालूंगा, और चीज कुछ भी ले ले मैं वतनों से ना हालूंगा।
झोली फैलाई झोली फैलाई दुखिया ने रे, झोली फैलाई दुखिया ने रे, हे महाराज मेहर कर दो, समझ के अपनी बेटी मुझको प्यार का हाथ शीस धर दो। अगर आप देना चाहते हो पहले तीन वचन भर दो, अगर आप देना चाहते हो
पहले तीन वचन भर दो।
हो मैं फिर मांगू महाराज, मैं फिर मांगू महाराज, लाज मेरी के हो तुम रखवाले,
फिर
मेरी अर्ज सुनो
यमराज।
सावित्री,
जी महाराज।
क्योंकि तेरा तप बड़ा तेज है और आज तक क्योंकि हम इस संसार सागर में बड़े बड़े प्राणी क्योंकि यहां से प्राण लेकर के जाते हैं, लेकिन तेरे तप के आगे मुझे झुकना पड़ रहा है। लेकिन मेरी बात सुने, वचन तो मैं दे दूंगा, लेकिन सत्यवान के प्राणों को नहीं दूंगा।
हे महाराज,
हाँ
अगर आप मेरे पति के प्राणों को नहीं देना चाहते, तो जो मैं वचन मांगना चाहती हूँ, वचनों में जो मांगना चाहती हूँ वो आपको पूरा करना होगा।
हाँ बिल्कुल करेंगे, सुनिए मेरी बात गौर से।
कहिए महाराज।
ए सत्यवान के प्राण छोड़ के कुछ भी मांग करो यकीन, राजपाट धन दौलत चाहे मांग लिए बुद्धि परवीन, बेखट के मांगो सावत्री, दे दिए वचन एक दो तीन। बेखट के मांगो सावत्री, दे दिए वचन एक दो तीन।
हर सास ससुर अंधे मेरे, आंखों का उजियाला दे दो, जो दुश्मन ने छीन लिया वो वापस राज हमारा दे दो। वचन तीसरा, वचन तीसरा मेरी कोख ते मुझको बेटा प्यारा दे दो। वचन तीसरा मेरी कोख ते
मुझको बेटा प्यारा दे दो।
हो मने ना चाहिए कुछ और, मने ना चाहिए कुछ और, गौर कर अपना वचन निभा
मने ना चाहिए आले मेरी अरज सुनो
सुनो यमराज।
सावित्री, तूने कहा है कि मेरे सास ससुर अंधे हैं, उनको प्रकाश चाहिए, आंखें चाहिए।
जी, आंखों की रोशनी वापस चाहिए उनकी।
अच्छा, और जो दुश्मन ने तुम्हारा राजपाट छीना वो राजपाट भी वापस चाहिए।
जी महाराज।
अच्छा, और एक जो तीसरा वचन है, तुम्हारी कोख से एक पुत्र भी चाहिए।
जी, क्योंकि मेरे पति के प्राणों को तो आप ले ही जा रहे हो, मेरे पति के बाद जो राजपाट मैं तुमसे वापस मांग रही हूँ यमराज जी, उस राजपाट का मालिक बने, मुझे अपनी कोख से एक प्यारा सा एक सुंदर सा पुत्र चाहिए।
बिल्कुल, हाँ। हाँ। हाँ, बिल्कुल दे देंगे। सुनिए मेरी बात गौर से।
कहिए।
ये सास ससुर तेरे बने सूझते, आंखों का उजियारा दिया,
पहला वचन पूरा हुआ,
छल से लिया मंत्री ने जो वापस राज तुम्हारा दिया।
दूसरा वचन भी पूरा हुआ यमराज जी।
तेरी कोख ते पैदा हो एक तुझको बेटा प्यारा दिया, तेरी कोख ते
तेरी कोख पैदा हो तुझको बेटा प्यारा दिया।
आपने दो वचन तो पूरे कर दिए, लेकिन तीसरा वचन अभी तक पूरा नहीं किया।
क्यों?
शायद क्या आपने सोच समझ के तीसरा वचन पूरा किया है?
अरे जो तूने वचन हमसे मांगे थे वो वचन हमने पूरे कर दिए तुम्हारे।
मैं अब भी कह रही हूं कि क्या आपने तीसरा वचन सोच समझ के दिया है?
कहीं मेरी बुद्धि तो खराब नहीं कर दी तूने सावित्री?
नहीं, मैं तो हाँ और ना में पूछना चाहती हूँ, क्या आपने वचन तीसरा सोच समझ के दिया है?
दे तो दिया तुम्हें वचन, तुम्हारी कोख से भी एक बेटा।
अगर तुमने मुझे तीसरा वचन दे दिया महाराज, तो मेरी बात सुनिए।
हाँ, कुछ कहना चाहती हूँ।
ख्याल करो हरे राम बैसले हो, ख्याल करो हरे राम बैसले, अकल ठिकाने लियाओ रे। बिना पति के, बिना पति के पतिव्रता के कैसे बेटा हो समझाओ रे। हे यमराज, हे यमराज वचन हारो न मेरा पति जीवाओ रे। हे यमराज वचन हारो न मेरा पति जीवाओ रे।
इस सती औरत ने तो मेरे को भी फंसा दिया भाई।
फंसा नहीं दिया यमराज जी, वचन पूरा करिए। तीसरा, अगर वचन पूरा नहीं कर सकते तो मेरे पति को जीवित करिए, और मेरे पति को भी जीवित नहीं कर सकते तो वचन हार हो जाइए।
वचन आज आज पहली बार तूने एक यमराज के साथ में ऐसा इतिहास रच दिया कि मुझे लगता है मुझे खाली हाथ वापस जाना पड़ेगा। तूने ऐसा तरीके से फंसा दिया मुझे। यमराज हुआ लाचार
लाचार
हार के प्राण लाश में
हार के
मेरी अरज सुनो
यमराज आज कुछ रहम मेरे पे
खाले, मेरी अरज सुनो
यमराज।